जय माता दी गाइस, कैसी है हमारी यूट्यूब फैमिली? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी मस्त होंगे, माता रानी सबको खुश रखें। तो कल के ब्लॉग में हम लोग नाश्ता कर रहे थे और इसके बाद हमने वीडियो का एंड कर दिया था और इधर ना ये भी नाश्ता कर रहे हैं तो हमने सोचा पता नहीं ये प्लेट में ले ले करके क्या टहल रहे हैं। और जैसे ही देखे ना तो पता नहीं क्या है, डोसा है लिए थे आलू वाला तो हमने सोचा हम भी थोड़ी सी इनके साथ खा लेते हैं। और फ़र्स्ट टाइम है ऐसा हुआ है कि शादी में हम इनके साथ इस तरह खा रहे हैं। बहुत ही अच्छा भी लग रहा था। और इधर ना हम लोगों की साइड ना द्वार चार भी होता है जयमाल से पहले तो इधर जितने बाराती हैं ना सब लोग आ गए हैं और द्वार चार हो रहा तो आप लोग भी देखिए द्वार चार।
अब हम लोग खा रहे हैं पॉपकॉर्न। आप भी आप लोग भी खाइए। देखिए नई नई दुल्हन कितना लंबा चौड़ा घूंघट किए बैठी हुई है।
अब हमारे
ये हमारी मौसी हैं। मौसी कह रहे हैं मीना की मौसी है तो आपकी भी मौसी ही है। अभी जयमाल पड़ने में ना थोड़ी लेट है ना?
हाँ
हाँ टाइम है। द्वार चार होने के बाद फिर जयमाल होता है ना?
राजुआ कहाँ है?
ये
खाइए।
खाइए।
हाँ राजुआ।
ससुराल का ना कोई नहीं इसीलिए हमारे ना सर में पल्लू नहीं है। सब अपने मायके हाँ सब मायके की पार्टी है।
ए राजू। आओ। आओ तो बैठो बता।
इसके बाद ना हमारे छोटे वाले भैया यानी संतोष भैया हाथ में फ़ोन ले लिए और बोल रहे थे, दीदी, हम सबकी वीडियो शूट करते हैं।
आ रही?
अब वीडियो शूट करते करते ना पता नहीं उनसे कौन सी क्लिप दब गई कि वीडियो हर जगह रुक रुक जा रही थी और इतना हमारे पास टाइम नहीं था कि अच्छे से हम अपने फ़ोन को देख पाते कि टाइम कहाँ से सेट हो गया। इसलिए ना पूरी वीडियो में हर जगह ऐसे ही हो रहा है, रुक रुक करके फ़ोटो क्लिप हो रही हैं। और जयमाल के समय भी ऐसे हो रहा है और हम संतोष भैया से हंस रहे थे कि आप हमेशा ऐसे ही सबकी वीडियो शूट करते हैं तो आप खुद शूट करिए। तो यहाँ पर कोई चाचा है, कोई मामा है, कोई नाना है, कोई मौसी है तो आप लोग भी सबसे मिलिए। और आप लोगों को ना छोटी सी प्यारी सी गुड़िया से मिलवा रहे हैं, ये संतोष भैया की ही लड़की हैं। और इधर ना भाभी लोग भी सब लोग बैठी हुई हैं। ये देखिए हमारी छोटी वाली भाभी, हम सब लोग ना बैठ करके खा रहे थे आइसक्रीम। और देखिए हर जगह ना बस फ़ोटो क्लिप हो रही है क्योंकि वीडियो सही से नहीं आ रही।
अब हम हटाते तो कितना हटाते, क्योंकि पूरी वीडियो हटाते। वैसे भी मतलब ट्राईपोड तो ले करके नहीं गए थे और कहीं बच्चों के हाथ में फ़ोन पकड़ा देते थे, लेकिन अपने जो बच्चे थे वो भी नहीं बिल्कुल सुनते थे, क्योंकि शादी फ़ंक्शन में होता है ना, जैसे ही बच्चे जाते हैं ना, वैसे हम लोगों से ना इतना दूर हो जाते हैं, बस खाने पीने में लग जाते हैं। तो कोई ऐसा नहीं था कि जिससे हम कहते कि थोड़ी बहुत वीडियो शूट कर लो। तो हमारे भैया जी सूट तो किए, बट इसी तरह की वीडियो शूट किए रुक रुक करके। तो हम लोग चल रहे हैं हम रूम में, जहाँ पर बैठी हुई हैं लवली। तो ये देखिए लहंगे में ना कितनी प्यारी लग रही हैं। और यहाँ भी वीडियो कितनी रुक रुक करके पता नहीं क्या हो गया था ऐसा। हमको खूब जब वीडियो एडिट कर रहे हैं ना तो ऐसे लग रहा है कि कैसे हम करें, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत जो भी है आप लोगों के साथ शेयर तो करना ही है, क्योंकि जो हमारे अपने लोग हैं वो लोग कहेंगे कि दीदी ने हमारे लोगों की वीडियो नहीं शूट किया, हमको खुद बहुत शर्म आ रही थी, लेकिन कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग भी फ़ोटो भी क्लिक करवा रहे हैं और सबके साथ वीडियो भी शूट करवा रहे हैं, तो आप लोग भी फुल इंजॉय करिए।
देखो इधर। हमें थोड़ा नीचे आओ ज़्यादा ऊपर हो।
क्योंकि हमारा चेहरा आना चाहिए।
बहुत अच्छी बहुत अच्छी वीडियो आ रही हमारे संतोष
इधर मामा इधर आओ। मामा उधर आओ।
एमिना।
बाद में मिले ये वाली फ़ोटो बाद में मिलेगी।
अच्छा अच्छा।
रूम से हम लोग बाहर आ गए और यहाँ भी ना भाभी लोग सब लोग बाहर खड़ी हुई थी, तो वीडियो भी शूट करवा रही हैं, फ़ोटो भी क्लिप करवा रही हैं, तो आप लोग भी फुल एंजॉय करिए। सो गाइस Jaimal की अब फाइनल तैयारी हो गई है और यहाँ पर भैया हैं और सभी सखियाँ हैं उनकी, सभी लोग ले करके लड़की को जा रहे हैं जयमाल के लिए। तो अभी आप लोगों को दिखा रहे हैं और आज के वीडियो में ना कुछ मज़ा नहीं आ रहा है, क्योंकि जब एडिट हम कर रहे हैं तो हमको खुद ही लग रहा है कि रुक रुक जा रहे। देखिए पूरी वीडियो में ऐसे ही है। तो यहाँ पर जो दोनों एक ही कलर के ड्रेस में है ना, वही है लवली के भैया और बहुत ही अच्छा लग रहा था। लेकिन म्यूज़िक यहाँ का नहीं हम सुना रहे हैं क्योंकि काफ़ी राइट आ जाएगा और सभी लोग नाचते कूदते लेकर के लड़की को जा रहे हैं। और जयमाल हुआ कहाँ है तो अभी आप लोगों को दिखा रहे हैं कि कैसे हुआ है जयमाल, यानी कमल का फूल। ये देखिए कैसे डेकोरेट किया गया है और अभी कमल के फूल के अंदर ही लड़की लड़का जाएँगे और वहीं पर होगा जयमाल। इसके बाद जयमाल जब होगा तभी हम लोगों को दिखाया जाएगा। तो आप लोग भी फुल एंजॉय करिए। और ये देखिए कमल के फूल के अंदर लड़के लड़की चले गए हैं। हाथ में जयमाल लिए हुए खड़े हुए हैं लड़की लड़का। और यहाँ पर ना दोनों की जोड़ी ना बिल्कुल राम सीता वाली जोड़ी दिख रही है। और कल के ब्लॉग में हमारी बहनों ने आप लोगों ने बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट किया है। ऐसे अपनी दीदी का, बुआ का साथ देते रहिए। और देखिए कितनी भीड़ है, क्योंकि काफ़ी दूर दूर से लोग आए हुए थे। व्यवहार भी काफ़ी था और बाराती भी काफ़ी आए हुए थे। और यहाँ पर जयमाल हो गया, सभी लोग तालियाँ बजा रहे हैं। जयमाल का कार्यक्रम ना हर जगह का अलग अलग होता है। जब तक ना लड़की लड़का अंदर थे ना, तब तक ना सभी लोग ना ताली बजा बजा करके और हंगामे कर रहे थे। अब एक तरफ़ हो रहा डांस और इसके बाद ना लड़की लड़का दोनों लोग आ रहे हैं स्टेज पे, सब लोग मिलकर के देंगे आशीर्वाद। सो गाइज़ आप लोग भी सभी लोग दीजिएगा आशीर्वाद। अब हम मिलवा रहे हैं आप लोगों को मीना की बड़ी वाली दीदी से, इन्हीं की लड़की की है शादी। तो आप लोगों से जय माता दी बोल रही हैं और इनको ना अब टाइम मिला है कि थोड़ी सी बैठ लें और इसके बाद हम लोग बारी बारी करके सभी लोग जा रहे हैं, लड़की लड़का को ले रहे आशीर्वाद।
काफ़ी लंबी फैमिली थी, मायके से भी और ससुराल से भी तो काफ़ी टाइम लग गया था, करीब डेढ़ दो घंटे लग गए थे आशीर्वाद में। और ये ना बार बार हमको फ़ोन कर रहे थे कि जल्दी तैयारी बनाओ, क्योंकि इन्होंने कहा था ना कि जैसे ही जयमाल होगा वैसे हम लोग निकल लेंगे। तो यहाँ पर मीना और मीना की दीदी सब लोग हमको रोक रही हैं, बोली दीदी अच्छा नहीं लग रहा, पूरी शादी ना देख कर के ही जाइए। तो हमने कहा हम क्या करें, हमको तो अच्छा लगता है कि विदाई तक हम लोग रुकें, लेकिन यहाँ पर ये मान नहीं रहे थे तो हमने भी जल्दी ही आशीर्वाद दे दिया। और सब लोग ना रोक रहे थे, फिर दीदी लोग भी कह रहे थे कि अगर जाना है तो जल्दी निकल जाइए, क्योंकि जयमाल होते होते ना साढ़े बारह बज गए थे और हम सोच रहे थे कि रात में ही अपने ससुराल निकल जाएंगे। और इनका कहना था कि रात में हमको थोड़ा सा आराम भी मिल जाएगा, क्योंकि दूसरे दिन ना हम लोगों को निकलना था लखनऊ के लिए। तो यहाँ पर हम भी आशीर्वाद दे रहे हैं और सभी लोग आशीर्वाद दे रहे हैं। कृष्णा और मनु ना दोनों लोग एकदम रेडी खड़े हुए थे, बोल रहे थे माँ चलिए, क्योंकि टाइम हो रहा था ना, इनको भी नींद लग रही थी। तो हम जो गिफ्ट लाए थे देने के लिए लवली को, वो दीदी जी को ही दे देते हैं। हमने सोचा कि विदाई के समय देंगे, बट अब विदाई तक तो हम रुक ही नहीं पाएंगे। और आप लोग भी कहोगे कि दीदी कहीं भी लड़की की विदाई के टाइम आप नहीं रुक पाते हो, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि होता है ना, अगर ऑफिस है, बच्चों का स्कूल है, तो हम लोगों के लिए ना रुकना बहुत मुश्किल का काम हो जाता है। और मीना भी हम लोगों के साथ नहीं जाएंगी, मीना भी पूरा एक हफ्ता यहाँ पर रुकेंगी। और हम ना गोविंद से कह रहे हैं कि गोविंद चलो, लेकिन गोविंद भी कहाँ जाने वाले हैं, बच्चे भी ना सोचते हैं फुल पार्टी इंजॉय करके तभी जाएंगे। और ये ना लास्ट में गए थे आशीर्वाद के लिए। और जो मीना की जो बड़ी वाली दीदी है ना, उनके जेठ जिठानी ना गाज़ियाबाद में रहते हैं। और जब इनकी गाज़ियाबाद की पोस्टिंग हो गई थी और ये दीदी जी की जिठानी है, तो जब ये गाज़ियाबाद में रहते थे ना तो इनसे काफ़ी अच्छी इनकी दोस्ती हो गई थी। लेकिन इनके जब घर गए ना तो दीदी जी मिली नहीं थी, लेकिन जब आज आमने सामने मिल गए ना तो ये इतना मुस्कुरा रहे थे, तो इसीलिए हमने बिल्कुल सामने ही इनको खड़े कर दिया और काफ़ी अच्छी दोस्ती भी हो गई थी, ये इनका भी मन खुश हो गया। अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। और देखिए लवली को जो बर्तन दिए गए हैं ना, द्वार चार में जैसे सजाया जाता है, तो कितने मतलब हैवी बर्तन हैं और कितनी ऊंचाई से दोनों तरफ ऐसे रखा गया था। ये टंकी ही टंकी है और जल्दीबाजी में हम गिन भी नहीं पाए हैं कि कितनी टंकी है, लेकिन बिल्कुल अलग सा लग रहा था। और यहाँ है मीना की मम्मी, तो कह रहे हैं बिटिया मत जाओ, बिटिया रुक जाओ, और रोने जैसे लगी, गले लग गई। लेकिन हमने कहा कि अम्मा जी अब मत रोकिए, हमको जाने दीजिए। तो सब लोगों से मिल कर के इतना अच्छा लगा।
लेकिन जब मायके से जाने का टाइम आता है ना तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। और इधर मीना के जीजा जी है खड़े हुए हैं ये, और मीना हमारे पैर छू रही हैं और मीना से हम बोल रहे हैं कि चलो, लेकिन जीजा जी उनके कह रहे हैं कि अभी दीदी कैसे चले जाएँगे। और ये है गंगा जी का पुल। गंगा जी का पुल हम पार करके जा रहे हैं अपने ससुराल। तो मिलते हैं अपने ससुराल में। हाँ जी, हम पहुँच गए अपने ससुराल और यहाँ ना सभी लोग सो गए थे क्योंकि टाइम ना डेढ़ बज रहे थे और चाचा जी बस गेट खोल दिए थे, हम रूम के अंदर आ गए और अपनी साड़ी का ना फुल लुक देख रहे हैं। पूरी तरह से हम अब साड़ी का फुल लुक नहीं देख पाए थे, लेकिन हमारी साड़ी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कैसी लग रही थी। हमको तो बहुत अच्छी लग रही थी। तो जल्दी हम कपड़े चेंज करते हैं और मनु कृष्णा आवाज़ दे रहे थे कि माँ गेट खोलिए। हमने कहा आप कपड़े चेंज कर लेंगे तभी गेट खोलेंगे। आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इस ब्लॉग का एंड भी करना चाहते हैं। ब्लॉग पसंद आए लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और ऐसे ही प्यार दे।